जय हिंद दोस्तों, A2B2study की यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, कल की क्लास में हमने आपको फिजिक्स और केमिस्ट्री से आने वाले डी फार्मेसी एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन बताए थे, जो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से आए हुए थे। दोस्तों, उसी पेपर का दूसरा पार्ट यानी कि बायोलॉजी के 50 प्रश्न आज हम आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, आज की क्लास में हम आपको केवल वो 50 प्रश्न बताने वाले हैं जो कि कल वाली वीडियो के खंड के बचे हुए थे। आज हम आपको केवल उसके प्रश्न दिखाने वाले हैं और कल की क्लास में, कल सुबह 9 बजे की क्लास में हम आपको इसका फुल सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करा देंगे। तो बिना समय बर्बाद किए सीधे ही स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास। दोस्तों, हमारी आज की जीव विज्ञान का पहला जो क्वेश्चन है वो है, यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मनुष्यों के श्वसन के संबंध में निम्नलिखित में से सत्य कथन है। Which one of the following is the correct statement of respiration in humans. Cigarette पीने से श्वसनी शोध उत्पन्न हो सकता है। पत्थर तोड़ने एवं गिरने के उद्योग में कार्यरत मजदूर फुसफुसीय रेशमयता नामक रोग से पीड़ित हो सकते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड का लगभग 90% भाग हीमोग्लोबिन और कार्बोमिनो हीमोग्लोबिन के रूप में ले जाया जाता है। और चौथा जो आपका ऑप्शन है वो है यहाँ पे neutral signals from pneumotaxic centre in pons region of brain can increase the duration of inspiration. तो दोस्तों, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे, आपको बताना है कि इसमें करेक्ट आंसर कौन सा है। तो आप इसका जो करेक्ट आंसर है वो कमेंट बॉक्स में बताते रहिए। कल की क्लास में, कल सुबह 9 बजे की क्लास में हम आपको इसका टोटल जो भी सॉल्यूशन है वो प्रोवाइड करा देंगे। अगला क्वेश्चन हमारा बावनवा प्रश्न है, यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे देख सकते हैं, दोनों ही लैंग्वेज में यहाँ पे है। वयस्कों में थायरोक्सिन की कमी के कारण होने वाली शारीरिक अवस्था अस्वस्थता जिसके निम्नलिखित लक्षण हैं, कौन से लक्षण हैं ये आपको बताना है। तिरपनवा क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से कौन एक संवहनीय क्रिप्टो गैस है? तो यहाँ पे चौथा आप देख सकते हैं, यहाँ पे ऑप्शन चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इक्विटोनम, मार्केंसिया, सिंडस, जिंगो, इनमें से कौन सा करेक्ट है ये आपको बताना है। अगला हमारा चौवनवा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है आपको बताना है। पेनिसिलियम, कोनिडिया, जलीय हायरिन्स, उपरिभूरतारी, ब्रायोफिलग, पत्रकरिकाएँ, एगेव पत्रकरिकाएँ। दोस्तों ये सभी क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के हैं, तो जितने भी क्वेश्चन हैं उसको आप एनालिसिस करिएगा और इसका जो भी करेक्ट आंसर आपको लगे हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा और हम आपको कल की क्लास में इसकी पूरी सॉल्यूशन फुल डिटेल के साथ प्रोवाइड करा देंगे। अगला क्वेश्चन हमारा है पचपनवा, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जंतु किसी परितंत्र में एक ही समय पर एक साथ पोषी स्तरों में रखा जा सकता है? तो यहाँ पे पचपनवा का क्या होगा करेक्ट आंसर, ये आप बताइए हमें। छप्पनवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर यहाँ पे है। छप्पनवा क्वेश्चन दिया हुआ है, भोजन के निम्नलिखित घटक युग्मों में से कौन सा मनुष्य के आमाशय में पूर्ण रूप से अपचयित अवस्था में पहुंचता है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। सत्तावनवा क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सी तकनीक कैंसर का पता लगाने हेतु सर्वाधिक सुरक्षित होगा? अगला अट्ठावनवा क्वेश्चन हमारा है, जड़ का विकास प्रेरित होता है जिबरेलिन द्वारा होता है, एफ जी सी द्वारा होता है, अम्ल द्वारा होता है, एथाइलिन द्वारा होता है या फिर ऑक्सीजन द्वारा होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर उनसठवां, निम्नलिखित में से किसके खास स्राव में फ्रक्टोज, कैल्शियम तथा कुछ एंजाइम प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं? तो नर सहायक ग्रंथियों में, यकृत में, अग्नाशय में या फिर लार ग्रंथियों में कौन सा करेक्ट होगा आपको बताना है। अगला है राइबोसोमल आरएनए का सक्रिय रूप से संश्लेषण होता है, कहाँ होता है ये भी आपको बताना है। इकसठवां क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर यहाँ पे और बासठवां यहाँ पे आप देख सकते हैं। होमोसेपियंस के विकास सी इतिहास के दौरान होने वाला सर्वाधिक मुख्य परिवर्तन है। तो होमोसेपियंस के विकासीय इतिहास के दौरान होने वाला सर्वाधिक मुख्य परिवर्तन क्या है ये आपको बताना है। बासठवां क्वेश्चन हमारा है। और इससे एक क्वेश्चन और बनता है कि जो आधुनिक मानव है उनका वैज्ञानिक नाम क्या है, तो वो आपका होमोसेपियंस ही है। तिरसठवां क्वेश्चन हमारा हमारा है, मध्य पटलिका मुख्य रूप से निर्मित होती है। मध्य पटलिका मुख्य रूप से निर्मित होती है। Middle lamella is mainly composed by ना या फिर ऑफ। तो इसका भी आपको करेक्ट आंसर बताना है कि कौन सा इसका करेक्ट आंसर हो सकता है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा जीव क्लोनिंग हेतु प्रयोग किए जाते हैं? तो इसका क्या करेक्ट आंसर होगा। उसके साथ साथ पैंसठवां क्वेश्चन हमारा है, जंतु जगत में सर्वाधिक प्रचुर होती है प्रोटीन प्रोटीन होती है, कौन सी प्रोटीन होती है ये आपको बताना है, ठीक है, पैंसठवें क्वेश्चन में। और हमारा सिक्सटी सिक्सवा क्वेश्चन है, पोषण में सर्वाधिक विविधता पाई जाती है किस प्रोडक्ट प्रकार के पोषण में सर्वाधिक विविधता पाई जाती है? कवकों में, प्लांटी में, मोनेरा में या फिर एनिमेलिस में। अगला है, उच्च पादपों में खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण होता है किसके द्वारा होता है? वाहिनिकाओं द्वारा होता है, सहायक कोशिकाओं द्वारा होता है, संवहन ऊतक द्वारा होता है या फिर चालनी तत्वों द्वारा होता है।
अगला क्वेश्चन हमारा है, आवृत्ति बीजियों में क्रियात्मक गुरु बीजाणु निम्नलिखित में से किसके रूप में विकसित होते हैं? ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। उनसठवां क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पर यहाँ पे रहा, किसी अंतरिक्ष पदार्थ औषधि का बिना कोई रॉकेट उत्पन्न किया तीव्रतम वितरण निम्नलिखित में से किसके अंतःक्षेपण द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? डीएनए के अंतः संरक्षी प्रतिकृति का सर्वप्रथम प्रदर्शन किया गया किसके द्वारा किया गया या फिर कहाँ पर किया गया? तो चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। ठीक है, इनमें से कौन सा करेक्ट होगा ये आपको बताना है। एक समान स्वस्थ वयस्क मनुष्य के प्रति सौ एम एल रुधिर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर भी होगा। और हमारा बहत्तरवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, जैव एथेनॉल के उत्पादन में के लिए आप निम्नलिखित में से किस पादप प्रजाति का चयन करेंगे? ठीक है, और इसके बाद हमारा तिहत्तरवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। चौहत्तरवां क्वेश्चन, शकरकंद समजात होता है, किसके समजात होता है? आलू के, अदरक के, शलजम के या फिर कोलोकेसिया के। अक्षीय बीजांडन्यास का उदाहरण है, डायन्थन है, नींबू है, गेंदा है या फिर अर्जीबोन है। तो कौन सा होगा करेक्ट आपको हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला हमारा अठारहवां क्वेश्चन है सेवेंटी एट, किसी रेडियोएक्टिव अणु के साथ संलग्न किया गया न्यूक्लिक अम्ल का एकल सूत्र क्या कहलाता है? सतहत्तरवां क्वेश्चन हमारा है, रुधिर वाहिकाओं को त्वरित करने वाली कोशिकाएं संबंधित होती हैं, किससे संबंधित होती हैं? तो कौन सा होगा इसमें से करेक्ट आंसर ये आपको बताना है। चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। अगला हमारा है, युग्मक निर्माण के दौरान एंजाइम रिकॉम्बिनेज निम्नलिखित के समय भाग लेता है। पूर्वावस्था, पूर्वावस्था फर्स्ट, पूर्वावस्था सेकंड, पश्चावस्था या फिर मध्यावस्था फर्स्ट। अगला है, रुधिर की तुलना में लिम्फ होता है, क्या होता है? प्लाज्मा रहित होता है, प्रोटीन सहित प्लाज्मा युक्त होता है, अधिक डब्ल्यू बी सी एक्स युक्त होता है या फिर आर बी सी एस रहित रहता है, अधिक आर बी सी एस युक्त होता है तथा कम डब्ल्यू बी सी यानी कि वाइट ब्लड कॉर्पोरेशन युक्त होता है। तो कौन सा होगा करेक्ट इसमें आपको बताना है। अगला हमारा अस्सीवां है, डीएनए अनुपस्थित होता है, किसमें अनुपस्थित होता है? तो ये क्वेश्चन मैंने आपको करा रखा है। अगला है आपका, मानव स्त्री में ब्लास्टोसिस्ट कहाँ होता है या फिर कैसे होता है, कैसे कार्य करता है? तो ये आपको बता रहा है, आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे। ठीक है, अगला है, आपका बयासीवा क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर, उसके साथ साथ तिरासीवा ये रहा, कोशिका सिद्धांत प्रस्तावित किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। और इसके साथ साथ चौरासीवा है, माइक्रोस्पोरम नामक रोगाणु जो मनुष्य में दाद नामक रोग उत्पन्न करने हेतु उत्तरदायी है, उसी जगत का है जिस जगत का चीज संबंधित है। किससे संबंधित है? टीनिया, वुशेरिया, राइजोपस या फिर एस्केरिस। अगला है jaundice is a disaster of, पीलिया जो है एक विकार है उत्सर्जन तंत्र का, त्वचा एवं नेत्रों का, पाचन तंत्र का या फिर परिसंचरण तंत्र का। अगला है टी लिम्फोसाइट्स में टी अक्षर द्वारा प्रदर्शित होता है, क्या प्रदर्शित होता है? थायराइड, थाइमस, थैलेमस या फिर टांसिज। उसके साथ साथ सतासीवां क्वेश्चन हमारा है, लॉजिस्टिक्स जनसंख्या वृद्धि का निर्माण समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जाता है, कौन सा समीकरण इसमें करेक्ट होगा जनसंख्या वृद्धि निर्माण के लिए? तो आपको करेक्ट आंसर बताना है। अगला हमारा क्वेश्चन क्या है, पिस्टिया में कायिक प्रवर्धन होता है तो कैसे होता है? चार ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट होगा? इसके साथ साथ an example of endomycorrhizae is, यानी कि अंतः कवक मूल का उदाहरण इनमें से कौन सा है? नॉन स्टॉक, राइजोबियम, ग्लोमस या फिर एगेरिकस। नेक्स्ट है आपका gamete intrafallopian transfer G I F T की तकनीक का सुझाव उन महिलाओं को दिया जाता है जो, यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे, ठीक है, तो कौन सा इसमें करेक्ट होगा आपको बताना है। इसके साथ साथ हमारा इक्यानवा क्वेश्चन है, नाइन्टी वन, निम्नलिखित में से कौन रीड हैविटन के विकास के संदर्भ में महत्वपूर्ण माना जाता है? जो कि पर निर्भर बीजाणु भेद, विषम बीजाणुवक्ता, हैप्टिक्स, जीवन चक्र या फिर स्वतंत्र जीवी युग्मकोद्भिद। तो इसके जो भी करेक्ट आंसर होगा वो आपको हम कल की क्लास में करा देंगे। अभी आपको इसका टोटल एनालिसिस करना है और हमको बताना है कि कौन सा इसमें करेक्ट हो सकता है। उसी प्रकार हमारा बानवेवां क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से किसमें सर्वाधिक अनुवांशिक विविधता पाई जाती है? गेहूं पाई जाती है, टीक में पाई जाती है, आम में पाई जाती है या फिर चाय में पाई जाती है। अगला हमारा है निम्नलिखित में से वह कौन सा एक लक्षण है जो मानवों तथा वयस्कों मेढकों दोनों में समान पाया जाता है। अगला है हमारा निम्नलिखित में से किस जीव में यूरिक अम्ल मुख्य नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थ होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मेढक, काकरोच, केचुआ या फिर मनुष्य, इनमें से किसमें जो कि ऐसा कैंसर कौन सा जीव है जिनमें यूरिक अम्ल मुख्य नाइट्रोजन उत्सर्जन अंग में पाया जाता है या फिर उत्सर्जी पदार्थ होता है।
इसके साथ साथ हमारा पंचानवेवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक संश्लेषित ऑक्सिन है? ये का काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा संश्लेषित ऑक्सिन है। और इसके साथ साथ है एस्केरिसस की क्या विशिष्टता है, एस्केरिस की क्या विशिष्टता है। तो आपको चार ऑप्शन दिख रहे होंगे इसमें, तो कौन सा करेक्ट होगा ये आप हमें बताइए कमेंट सेक्शन में। संतानवे क्वेश्चन है, मानव शरीर में कुछ खास सहजीवी सूक्ष्मजीवी समानता कहाँ पाए जाते हैं? ग्रहणी में पाए जाते हैं, मुख गुहा के स्तर तथा जीभ की सतह पर पाए जाते हैं, अंगनाल यानी सीकम में पाए जाते हैं, या फिर कृमि रूप परिशोधिका तथा मलाशय में। अगला अंठानवेवा प्रश्न है, हमारे शरीर में 24 घंटे की अर्थात दैनिक लय जैसे सोने जागने का चक्र को नियंत्रित करने वाला हार्मोन्स है, एड्रीनेलिन है, मेलेटोनिन है, कैल्सिटोनिन है या फिर प्लैक्टैलिन है। और अगला हमारा निन्यानवेवा क्वेश्चन है, कुछ संवहन पुलों को खुले प्रकार का कहा जाता है क्योंकि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा? ठीक है, तो वो आपको बताना है। और हमारा आखिरी प्रश्न है, हरे पौधों में मैंगनीज का सर्वोपयुक्त कार्य है, जल का प्रकाश अपघटन, कैल्विन चक्र, नाइट्रोजन स्थिरीकरण या फिर जल का अवशोषण। तो दोस्तों इन प्रश्नों का कौन सा करेक्ट आंसर होगा ये आप हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। अगर आपको कोई प्रश्न नहीं आता है तो कल की क्लास में हम आपको इसका टोटल जितना भी सॉल्यूशन होगा वो प्रोवाइड करा देंगे और इसके साथ साथ इससे बनने वाले जो भी क्वेश्चन होंगे हर एक प्रश्न का फुल्ली डिटेल आपको हम कल की वीडियो में सॉल्व करा देने वाले हैं। तो आपको प्रश्न आज के कैसे लगे हमें कमेंट सेक्शन में अवश्य बताएं। अगर आपको ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें।